नमस्कार नियोस स्टुडियों में मैं डॉक्टर हितेश शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आज हमारे पास विशे विशे शग्य हैं डॉक्टर गोरोव सिंग शिक्षा विद्यापीट इगनू नई दिल्ली से और आज डॉक्टर गोरोव हमें व्यक्तिक अधिगम में क ख्षा-क गोरोव सिंग मैं तो कख्षा-कषप्रबंदन की बात करते हैं चिछ हमारे अध्यापकों को पहले ही इस पस्ट हो कि हम अध्यापकों से ये कहते हैं कि वो प्रतेक विद्यार्थी को व्यक्तिक अधिगम या इंडिविजुल लर्निंग के लिए प्रेडित करें या कक्षा कक्ष में सदेव व्यक्तिक अधिगम का ही प्रियोग करें लेकिन वैक्तिक अधिगम एक अधिगम युक्ती के रोप में बहुत प्रभावी ढंग से कक्षा कक्ष में प्रियुक्त हो सकती है उन विद्यार्थियों के मदद के लिए जो विद्यार्थी कई वार कक्षा कक्ष में जो सामानने अधिगम की गती है उसके साथ अध्यन नही कर पा रहे हैं यदि आप व्यक्तिक अधिगम के उद्देश्यों को देखें तो हम यह प्रश्ण उठाते हैं और हमारे अध्यापक भी कई वार यह प्रश्ण उनके मन में भी उठता है क्या आखिर व्यक्तिक अधिगम की आवशक्ता क्या है वाई इंडिविजुल लर नहीं सभी विद्द्यार्थियों की अधिगम शैलियां एक जैसी नहीं होती है प्रतेक विद्द्यार्थी की अपनी निश्चत अधिगम शैली होती है और एक कक्षा में भिनप्रकार के विद्द्यार्थी है तो भिनप्रकार की अधिगम शैलियां होती है परंतु कई वार क्या क्षा में जब अध्यापक पढ़ाता है तो वे किसी एक अधिगम शैली के विद्यार्थियों के लिए ज्यादा लाफप्रद हो जाता है और किसी भिन अधिगम शैली रखने वाले विद्यार्थी उसके साथ उतनी तेजी से और अच्छे डंग से नहीं पड़ पाते हैं अग सांस्ग्रितिक परिवेश और ऐसे में सिक्षक की भषा सिक्षक का आचार विचार कई वार किसी एक समूंख को अधिगम में उतनी मदद नहीं कर पाता जितना किसी किसी दूसरे समनख को मदद करता है तो ऐसे में यदि सिक्षक यदि बच्चों की पहचान कर ले जो कख्षा की सामाने सेक्षण प्रक्रिया का अंग बने होने के वावजूद उतनी अच्छी गति से अधिगम नहीं कर पा रहे हैं तो वह व्यक्तिक अधिगम विधियों का प्रियोग प्रभावी ढंग से कर सकता है अगर उसे इन विधियों की जानकारी है a big big अधिगं में अच्Feへ से ल ्एम के क्रिया कलापों पर चर्चा ले मैं यह चाहता हूँ greatest धिशम के भिन्य किरिया कलापों को जानना आवश्क क्यों वाधीक के जितने भी क्रिया कलाप हैं उन सारे क्रिया कलापों में एक चीज सामाने है एक गुण सामाने है कि प्रतेक प्रकार के क्रिया कलाप में विद्यार्थी को वैक्तिक प्रयासों से अधिगम करना पड़ता है अपने स्वयम के प्रयास करने पड़ते हैं अधिगम के लिए इस दूसरी जब अध्यापक वैक्तिक अधिगम के क्रिया कलापों को प्रियोग करना चाहता है तो उसे प्रतेक बच्चे के लिए उसकी योगता, छमता, आवश्यक्ता, अधिगम सैली, भाषा, आधिका ध्यान रखते हुए वैक्तिक क्रिया कलापों का निर्धारण, नियोजन एवं का पर्यान वेन करना पड़ता है साथ ही उसे अपनी गती से अधिगम करना है विद्यार्थी को व्यक्तिक अधिगम का लाव यही है तो आपको ऐसे क्रियाकल अपनी योजित करने पड़ते हैं जिसमें विद्यार्थी अपनी गती से अधिगम कर सके अपनी गती से सीख सके वो धिमी गती से पढ़े तेज गती से पढ़े वो आज थोड़ा पढ़के कल थोड़ा और पढ़ना चाहता है तो वैसे पढ़े वो एक साथ पूरी विशयवस्तु एक पाठ की समाप्त करना चाहता है तो वैसे पढ़े तो उसको अपनी गती निरदारित करने की स्वतंतरता होत सभी विद्यार्थियों का आकलन एकी प्रकार के उपकरण और एकी प्रकार की आकलन युक्तियों से नहीं किया जा सकता तो वैक्तिक अधिगम के क्रिया कलापों का आकलन भी विविद्धा पूर्ण उपकरणों और युक्तियों के माध्यम से होता है इसलिए जब हम वैक्ति कारे आसाइनमेंट बोलते हैं दूसरा व्यक्तिक कारे पुस्त का इंडिवीजुल वर्क बुक इसका भी काफी प्रियोग किया जाता है तीसरा क्रिया कलाफ है स्वा अनुदेशन सामिक्री सेल्फ इंस्ट्रक्शनल मेटीरियल और चौथा क्रिया कलाफ है कंप्यूटर सहेति जैसा यह कैसा कारे होता है जो अध्यापक किसी पाठ को समाप्त करने के बाद उस पाठ के विशय में बच्चों को और अधिक स्पस्ट ग्यान हो जाए और विस्त्रत ग्यान हो जाए उस लक्ष को प्राप्त करने के लिए विद्यार्थियों को देता है कि विद्यार्थिय लाएंगा या उस कारी को करके आएगे कि बाल उत्तर लिखने के सवरूप में नहीं होता कई वार किसी प्रजेक्ट के रूप में भी हो सकता है उसको करके लाएंगा और सबका मुल्यांकर एक ही उपकरण करना होगा, उनको छात्रों तक संप्रेशन करना होगा, प्रतेक छात्र के लिए अलग प्रकार के दत्यकारियों का निरधान करना होगा, क्योंकि प्रतेक छात्र की अधिकम आवश्रक्ताय भिनने हैं, उसकी अधिकम शेलियां भिनने हैं, साथ ही प्रतेक छात्र का आपको प कि दत्यकारे का उदेश से केवल बच्चों ने कितना सीखा इसका आकलन करना नहीं है दत्यकारे अधिगम उक्करण भी है और दूरस सिक्षा में तो इसका बहुत प्रभाबी उप्योग होता है कि बच्चे जिन दत्यकारे को करके देते हैं देता उनके अध्यापक कुछ उनको टिपणियां देते हैं उनको लिखते हैं कि उन्हें कहां अच्छा लिखा कहां खराब लिखा क्या और लिख सकते थे कहां और सुधार की आवशक्ता है वो प्रतिपुस्टी उनको आगे आने वाले कारियों में सुधार के लिए प्रेडित करती है तो दत्तकारियों का प्रियोग बहुत सावधानी से करना चाहिए भिन्न प्रकार के दत्तकारियों का प्रियोग करना चाहिए प्रतेक ऐसा चात्र जिस पर व्यक्तिक अधिगम के उपाय अपना रहे हैं, उसके लिए अलग प्रकार के दत्यकारियों को नरधारन करना चीए, इसलिए एक सिक्षक की भूमिका दत्यकारियों के नरधारन में बहुत महत्पूर्ण हो जाती है। लेकिन वो कार्य पुस्तिका फिर सबके लिए समान होती है, लेकिन वैक्तिक अधिगम होता है, तो चात्र की योगता और छमता के अनुसार कार्य पुस्तिका निर्मित की जाती है। उसमें किन कोषलों का विकास किया जाना है, किन छेत्रों में वय बालत पिछड़ रहा है, उन छेत्रों से आधारित क्रिया कलापों को भिनता होती है. साथ ही व्यक्तिक कारिपुस्तिका जो होती है, उसमें स्व APLEAN के अवसर होते हैं. वो ये देख सकते हैं कि वो क्या सही कर रहे हैं और कितना गलत कर रहे हैं कहां उनको सुधार की आवश्रकता है साथी क्रिया कलापों में भी एक क्रमिक विकास का आवसर परदान किया जाता है क्रमिक विकास से मेरा ताद परे है कि पहले उनको आसान क्रिया कलाब दिये जाते हैं, फिर उससे उच्च कोशल के क्रिया कलाब दिये जाते हैं, फिर थोड़े और उच्च कोशल के क्रिया कलाब दिये जाते हैं, जिससे उनकी छमताएं और कोशलों का क्रमिक विकास हो सके, वेक्तिक कारिपुस्तका में कृया कलापों का निरधरन भी एक करम में किया जाता है। तीसरी जो बहुत प्रभाबी स्वा अधिकम सामिक्री है, खासतार पर दूरस्च्छा में तो इसका बहुत प्रियोग होता है, ये वैक्तिक अधिगम का एक बड़ा उपकरण है जिसको हम स्वा अनुदेशन सामिक्री ये self instructional material बोलते हैं ये स्वा अनुदेशन सामिक्री मुख्यता इसकिनर्द ने जो क्रिया प्रसूत का सिध्धान दिया था और जो कारक्रमित अनुदेशन के सिध्धान ताए उन सिध्धानतों पर आधारित है यह स्वान देशन सामिक्री अपनी गती से अधिगम के अवसर प्रदान करती है स्वान देशन सामिक्री के बारे में कहा जाता है कि उसमें टीचर इन विल्ट होता है अध्यापक अंतह समाहित होता है वह जब बच्चा स्वानो देशन सामिक्री को पढ़ता है तो उसको लगता है कि मेरा अध्यापक मुझसे बात कर रहा है मेरा अध्यापक मुझसे बात कर रहा है उसको किसी अध्यापक के आवश्रक्ता स्वानोदेशन सामिकरी की व्याख्या के लिए नहीं बढ़ती है इसलिए स्वानोदेशन सामिकरी का लेखन सामान ने पाठपुस्तक की लेखन सहली से बहुत भिन होता है बहुत अलग होता है एक और इसकी विशिष्टा होती है कि ये self content होती है अपने अपने पूर्ण समावेशी होती है जो स्वान देशन सामिकरी होती है उसके बारे में कहा जाता है और ये प्रयास भी किया जाता है कि उसमें बालक को जितनी जानकारी चाहिए बालक में जो कोशल विक्सित किये जाने है उसके लिए जो क्रिया कलाप चाहिए वो सब उसमें समाहित हों उसको कहीं और से कुछ और न ढूंडना पड़े तो स्वान देशन सामिकरी सरवाधिक प्रयोग होने वाला उपकरण है सरवाधिक भावी क्रिया कलाप है व्यक्तिक अधिगम के लिए इसका ही जो एडवांस टेकनोलोजिकल रूप है जिसको हम कहते हैं कम्प्यूटर साहितित अधिगम जब हम कम्प्यूटर साहितित अधिगम की बात करते हैं तो computer सहायतित अधिगम से हमारा तात परे है, computer की सहायता से विशेश रूप से तयार अधिगम सामिक्री विद्यार्तियों तक पहुंचाना. यह हितेश जी हम दो रूपों में पहुँचा सकते हैं एक रूप है इसको आफलाइन मोड में पहुचाना आफलाइन मोड का मतलग कि हम कोई अधिगम सामिकरी तयार करते हैं वह अधिगम सामिकरी एक सीडी रोम में डालकर बच्चों तक पहुचा देते हैं अपने सिक्षार प्रस्ट पोशन मिलेगा फिर जब ठीक उससे सीख जाएंगे तब अगले चरण पर आएंगे तो क्रमिक तो उसमें होता है कारिक्रमित अनुदेशन के सिद्धान तो पर अधारित होता है लेकिन वो उसके लिए इंटरनेट की जरूरत नहीं पड़ती और जहां इंटरनेट क सहली की एक और अच्छी विशिष्टा ये इसमें तो पर्तिपुस्टी के परियापत आफसर होते हैं कि उनको जितनी बार चाहिए उतनी बार परतिपुस्टी मिल जाती है साथी वो जितनी बार चाहिए उतनी बार उसको रिपीट कर सकते हैं उसको बार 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 या उनके घर पर computer उपलब्द है यदि वो computer तक उनकी पहुंच नहीं है तो फिर वो computer का प्रियोग computer साहित अधिगम सामेगरी उनके लिए बहुत प्रभावी नहीं है गोरो जी आपने हमें क्रिया कलाप जो व्यक्तिक अधिगम के विभिन क्रिया कलाप है इनके बारे में विस्तार पूर्वक बताया लेकिन जिसा आपने बताया कि जो व्यक्तिक अधिगम का हम नियोजन करते हैं उसका क्रियान वैन करते हैं उसका आकलन या मुल्यांकन करते है लेकिन यहाँ एक चुनोती पूर्ण कारिया है तो इन चुनोती पूर्ण कारियों पर कुछ प्रकाश डाली है और यह बताईए हमारे दर्शकों को कि व्यक्तिक अधिगम का जो प्रभंदन है उसको प्रभंदन में क्या-क्या चुनोतिया आती है चुनोतियों को यहां पर जहां तक संदर्व है वो चुनोतियों को संदर्व है सिक्षक से किये दिये सिक्षक को व्यक्तिक अधिगम सहली अपनानी है कुछ विद्यार्थियों के लिए व्यक्तिक अधिगम को का सहरा लेना है तो उसका प्रवंदन वो किस प्रकार करे चुनोती पूर्ण है ये मैν मानता हूं लेकिन असंभव नहीं है चुनोती पूर्ण क्यों है क्योंकि पहली चुनोती है उसके सामने चात्रों की भिण रुचियों की जानकारी आशिल करना प्रतेक छात्र की अपनी अलग-लग रुची होती है और उसकी जिस चित्र में रुची होती है जिस प्रकार के स्वरूप में रुची होती है यदि हम पाठ़पस्टकों को भी देखें तो कुछ बच्चों को कोई एक पाठ़पस्टक ज्यादा पसंद आती है दूसरी कुछ सामोहिक क्रिया कलापों में ज्यादा भाग लेना चाहते हैं कुछ ऐसे क्रिया कलाप करना चाहते हैं जहां उनको कुछ चैलेंजिंग टास्क दिया जाए कुछ चुनोती पूर्ण कारे दिया जाए जबकि कुछ ऐसे क्रिया कलापों को पसंद करते हैं जो आसान क्रिया दूसरी चुनोती है अपने चात्रों की अधिगम शैलियों की जानकारी प्राप्त करना क्यों की अधिगम शैलियां क्या हैं सबकी अलग-अलग अधिगम शैलियों होती है कुछ बच्चे आपने देखा होगा लिखकर पढ़ना ज्यादा पसंद करते हैं यदि उनके सामने विशेवस्तु है तो अच्छा सीख जाते हैं, कुछ जब तक चर्चा पर चर्चा में भाग नहीं लेते हैं, तब तक उनको समझ में नहीं आता, कुछ व्यक्तिक चिंतन को अधिक महत तो देते हैं, तो कुछ ब्रहमाण और जो बास्तविक अनुभाव हैं जब तक उनको ना कराये जाएं, तब तक वो नहीं सीखते हैं, ऐसे में व्यक्तिक अधिगम के प्रवंदन के सामने चुनोती हैं, कि जब आप वैक्तिक अधिगम के लिए विशेवस्तु का चैन कर रहे हैं, तो जब तक आपको विद्यार्थी की अधिगम सहली का पता नह है तब तक उसके लिए सही क्रियागलाप का नियोजन नहीं कर सकते और तीसरी है उसकी छंगता पढ़कर के उसके आगे उसको ग्रान कर सकते हो उसके बारे में चर्चा कर सकते हो उसके बारे में चिंतन कर सकते हो उनके अधिगम चंताओं भी बिन बिन होती है तो वेक्तिक अधिगम से जुड़ी पहली चुनोती है अध्यापक के सामने के वे छात्रों की बिविन प्रकार की रुचियों उसकी विवन प्रकार की अधिगम शैलियों और उसकी अधिगम छमताओं का ठीक प्रकार से पता लगाए यदि वो ऐसा कर पाएगा तो वह एक चरण आगे बढ़ जाएगा दूसरी चनोती जो व्यक्तिक अधिगम के प्रबंदन से जुड़ी है वह है कक्षा म कं छाथ्र संख्या है तो संभाव है कि अध्यापक प्रतेक चात्र के वारे में व्यक्तिक रूप से विशस्च जानकारियां एक अत्र कर ले पर भारती परिस्टितियों में आज भी कई बार खख्षाओं में छात्रों की शंख्या को जगहों पर बहुत ज़्यादा होती द अध्यापक है वह जहां बच्चों की संख्या कारेभार संक्षक यह काड़ी दुभाने के बाब जूद से अध्यापक है संग्या का मैं कख्षाएं जादा हैं तो उन पर बहुत अधिक कारेभार है तो ऐसे कारेभार अधिक होने पर उनका जो मुख्य बिंदु रहता है वो ये चिंतन करते हैं कि कैसे मैं पहले पाठ्थे वस्तु को पूरा करूं और पाठ्थे वस्तु को पूरा करने के क्रम में वो बैक्तिक अधिगम जैसी विशस्ट सैलियों से बचते हैं क्योंकि ऐसा नहीं कि वो उसको करना नहीं चाहते, उसको करने के लिए उन पर समय नहीं होता, तो ये एक बड़ी चुनोती है व्यक्तिक अधिगम के प्रबंदन में, अध्यापकों पर यदि कारेभार ठीक प्रकार से नियोजित कर दिया जाए, तो निश्यत और पर अध्या सामगरी कहां उपलब्द है, वो अधिगम सामगरी उसको कहां से मिलेगी, मालीजे उसको self instructional material चाहिए, स्वाधिगम सामगरी चाहिए, स्वाधिगम सामगरी कहां उपलब्द है, वो कहां से उसको ला सकता है, वो चाहता है कि वो computer साहित अधिगम के क्रिया कलापों का प्रि योग किया जा सकता कि खशन कि कित्ते विद्यारति योड़कर करकार से हैं तो जो अधिगम सामक्री है उसकी अपलब्धता सुनिश्चित करना भी आज के समय में सिक्षक के लिए बड़ी चुनोती है लेकिन मैंसे प्राण मी योग से प्रयास करने होंगे यदि हमारी सिक्षक इसके लिए प्रयास करेंगे तो निश्चत तोर पर वो व्यक्तिक अधिगम की बहुत सारी चुनोतियों से पार पा सकते हैं गोरोजी आपने हमें व्यक्तिक अधिगम की कई चुनोतियों के सभी पहुलों के बारे में बताया जिस जो की सिक्षकों के सामने चुनोती उपस्तित होती है यहाँ पर मैं आपसे प्रश्ण करना चाहूँगा कि जो व्यक्तिक अधिगम है और कक्षा कक्ष प्रबंधन है इसमें सिक्षक की भूमिका क्या होगी अभी तक हम मैं जितने चर्चा कर रहा हूँ और जितने बिंदों को मैंने विस्तार से बताया है प्रैयास किया है, कि उसमें सिक्षक की भूमिका को मैं रिखांकित करता चलूँ पिर भी यदि आप सिक्षक की भूमिका को एक बार और स्पस्ट करना चाहते हैं तो ये अच्छा है क्यों कि हमारे सिक्षक जो इस कारिकरम को देख रहे हैं वो यह जान पाएंगे कि वेक्तिक अधिगम के प्रबंधन के लिए उनको क्या-क्या करना होता है यदि मैं चुनोतियू से उसका एक संकेत लूँ तो पहला काम है सिख्षक का छात्रों की पहचान करना चात्रों की पहचान से मेरा ताथ परे है चात्रों की योग्यताओं की पहचान करना चात्रों की छमताओं की पहचान करना चात्रों की अधिगम शैलियों की पहचान करना चात्रों के परिवेश की पहचान करना छात्रों के अधिगम आवश्रक्ताओं की पहचान करना क्योंकि जब तक एक अध्यापक छात्रों की विविद अधिगम आवश्रक्ताओं को नहीं पहचानेगा वो उनके लिए कैसे उचित व्यक्तिक अधिगम प्रणाली का प्रयोग करेगा किस सामिक्री का उपयोग करेगा यदि वो इनकी पहचान कर लेता है तो उसकी दूसरी महत्पूर्ण भूमिका है अधिगम सामिक्री की ब्यवस्था करना क्या अधिगम सामिक्री विद्याले में उपलब्ध है क्या इस प्रकार की अधिगम सामिगरी किसी साथी के पास उपलब्द है क्या कोई अभिवावा किसमें मदद कर सकता है क्या वह स्वयम इस प्रकार की अधिगम सामिगरी विक्सित कर सकता है या बाजार में कहीं वो कम दाम पर क्या उपलब्द है तो अधिगम सामिगरी कहां से लेकर आएगा वैक्तिक अधिगम के लिए ये सिक्षक की भूमिका है कि वो उसकी व्यवस्था करे और जब हम व्यक्तिक अधिगम की बात कर रहे हैं तो हितेश जी हम एक बात समझनी चाहिए कि हम बच्चे के व्यक्तिक अधिगम की बात कर रहे हैं और बच्चा व्यक्तिक रूप से अधिगम केवल विद्याले परिवेश में नहीं करता वो घर में भी करता है अर्थात ये थी बच्चे पर हम बैक्तिक अधिगम के क्रिया कलापों का प्रियोग करना चाहते हैं तो जितनी महात्पूर्ण भूमिका सिक्षक की है उतनी ही महात्पूर्ण भूमिका उन बच्चों के अभिवावकों की है ऐसी स्थिती में वह बच्चों के अभिवावकों के साथ कैसे सहयोग ले पाता है वो उनको कैसे संतुस्ट कर पाता है वो अभिवावकों के सहयोग को कैसे रिखांकित कर पाता है बच्चों के व्यक्तिक अधिगम के लिए इसमें भी सिक्षक के बड़ी भूमिका है अधिगम का आकलन सामान्य आकलन उपकरणों से नहीं हो सकता क्योंकि सामान्य आकलन उपकरण जो कक्षा कक्ष में प्रियोग किये जाते हैं वह अधिकांस्ता सामोहिक आकलन के उपकरण पूरी कक्षा को एक ही मानक पर जब हमें मुल्यांकितियां आकलित करना है तब हम उप प्रियोग करते हैं, लेकिन वैक्तिक अधिगम के लिए, हमें जिन आकलन उपकरणों का प्रियोग करना है, वे किस प्रकार के उपकरण होगे, उनकी पहचान करनी होगी, वे उपकरण उसको कहां से मिलेंगे, क्या उसको स्वेम निर्मित करने हैं, यदि स्वेम निर्मित करन पर्याप्त नहीं का उपयोग कैसे करेगा कै उसके उपयोग में सको कौन सा यह साभधानिया रखनी होंगे यह जो शारे पक्ष पॉक्स 710 की पहचानका पक्ष अधियुर्ण सामिक्री की वैयुस्था करने का पक्ष अभिवाब को से शयोग लेने का पक्षो, आंकलन के उपकरणों की पहचानबा, उप्योग करने का पक्षो, इन सारे पक्षों में सिक्षक की भूमी का बहुत महतुपूर हो जाती है, और यदि सिक्षक इन सारे कारियों को कर पाएगा, तो मैं निश्चित तौर पर ये कह सकता हूं, कि वो सारी चु कंचिए उपस्तितर चुमें इping में में उपस्तिति को संजा करें और उन को समझते हुए और अध्यापक के साथ साथ बच्चों के अभिवावकों पर भी क्योंकि कई बार क्या होता है कि कक्षा कक्ष में जो प्रक्रिया चल रही है यदि अध्याबक किसी बच्चे के अभिवावक से कहते हैं कि मैं आपके बच्चे के साथ ये अतरिक्त प्रयास करना चाहता हूँ आप क्यों करना चाहते हैं हमारे बच्चे में क्या कमी है तो अभिवावकों को इसके लिए तयार करना कि मैं आपके बच्चे के साथ वैक्तिक अधिगम के किसी क्रिया कलाब को अतरिक्त करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि इसको इस प्रयास के द्वारा अधिगम की आवश्रक्ता है इसके लिए अभिवाबकों को तैयार करना इसके लिए अध्याबकों को बहुत अधिक प्रियास करना पड़ता है निकारना अध्याबकों को मुक्षिता दो-तीन चीजों का प्रियास करना पड़ता है एक तो बच्चों की पहचान करना क्योंकि आप सारे बच्चों उज़ा नहीं कह सकते, कक्षा में यह दि मैरे 30 बच्चे भी है, कि मैं 30 के 30 बच्चों पर व्यक्तिक अधिगम क्रिया कलापों का प्रियोग करूँगा, नहीं कर सकते, हर एक विशे वस्तु के लिए भी नहीं कर सकते, आप चाहें कि मेरे को जित व्यक्तिक क्रिया कलापों के लिए, ताकि वो अपनी गती से अधिगम कर सके, वो भी एक बड़ी चुनोती है सिक्षक के लिए, सिक्षक को ये सोचना कि इस बच्चे के साथ मैं व्यक्तिक अधिगम का कोई क्रिया कलाप करूँगा, और वह क्रिया कलाप करके मैं उस बच् करना होगा उसको बताना होगा कि बालक तुम्हें क्यों इसकी आवश्यक्ता है अक्सर चाओं में बच्चे छोटे होते हैं उनको इतनी समझ नहीं होती तो ऐसे में हमें ये किसको समझाना पड़ता है हमें उनके माता-पिता को समझाना हमारी चुनोती है बच्चों को तयार क से पार पा सकते हैं तो व्यक्तिक अधिगम हमारे लिए कोई ऐशा विसे नहीं है कोई ऐसा उपकरण नहीं है जिसका प्रियोग हम कक्षा कक्ष में ना कर सके और कक्षा कक्ष का प्रमंदन हम व्यक्तिक अधिगम यह तो ना कर सके बरोजी आपको बहुत-बहुत धनिवाद आज आपने व्यक्तिक अधिगम को बहुत ही अच्छे तरीके से हमारे दर्शकों को समझाया, मैं इस्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत-बहुत स्वा धनिवाद देता हूं, मैं अपने सभी दर्शकों को भी बहुत-बहुत धनिवाद देता हूं, इस कारिक्रम को तेरे पूर्वग और ध्यान पूर्वग सुनने के लिए धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद